हेलो एवरीवन, आप सभी का The e nub पे स्वागत है। मैं vishwajeet singh। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 Lesson 14 लैटिन अमेरिका पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर में मेनली तीन टॉपिक्स को हम पढ़ेंगे। कौन कौन से टॉपिक है? Maya sabhyata. तो दोस्तों, Maya sabhyata के अंदर में जो टॉपिक बनता है, Maya sabhyata का अंत किस प्रकार से हुआ और उनकी बस्तियों की विशेषता किस प्रकार की थी, उनकी राजनीतिक और सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन क्वेश्चंस बनकर आते हैं। दूसरा आ जाता है inka sabhyata का। inka sabhyata की अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर में आ जाता है राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार का था, आर्थिक जीवन किस तरह का था, धर्म व्यवस्था किस प्रकार का था inka sabhyata के अंदर में, ये क्वेश्चंस बनकर आते हैं इसमें। और थर्ड नंबर का जो हमारा टॉपिक है, एज़टेक करके सभ्यता था, Aztec sabhyata का आता है, जिसमें बस्तियों का विस्तार, ठीक है, उनके बस्तियों का विस्तार किस प्रकार से हुआ, राजनीतिक व्यवस्था किस प्रकार का था, आर्थिक गतिविधियां किस प्रकार की थी, धार्मिक जीवन उनका किस प्रकार का था, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चंस इसका बनकर आ जाता है। तो तीन तीनों टॉपिक्स को पढ़ेंगे हम, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है और Exam में अक्सर पूछे भी जाते हैं। अगर कहीं पे भी आपको कुछ समझ में ना आए तो डिस्क्रिप्शन के अंदर में बहुत सारे social media platform के लिंक दिए हुए, वहाँ पे आप Join कर सकते हैं, वहाँ पे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हैं। नहीं तो व्हाट्सअप ग्रुप का अगर Join करना हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप व्हाट्सअप Join कर सकते हो और वहाँ पे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एक रिक्वेस्ट है आप सभी स्टूडेंट से, अपनी नोटबुक या बुक अपनी लेकर बैठें, जिससे जो भी मैं बोलूँ आप उसको नोट डाउन कर सके और सही से पढ़ सके, समझ सके। रिक्वेस्ट ये भी है कि अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है तो आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इवन हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, सब्सक्राइब के बगल में ही ज्वाइन का बटन है, आप वहां से ज्वाइन भी कर सकते हैं। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूं Maya sabhyata का, तो Maya sabhyata का टाइम पीरियड क्या भी है, किस टाइम के अंदर में Maya sabhyata घटित हुई, ठीक है, तो किस टाइम पीरियड को Maya sabhyata कहा जाता है। तो 500 ईसा पूर्व से लेकर, ठीक है, 500 ईसा पूर्व से लेकर जो 1000 ईसा पूर्व का जो पूरा टाइम पीरियड रहा, ठीक है, उसको हम Maya sabhyata के तौर पे कहते हैं। Maya sabhyata का फैलाव, ठीक है, इसका विस्तार किस तरह था, ठीक है, फैलाव मतलब क्या कि वो कहाँ तक फैला हुआ था, कहाँ तक उसका विस्तार था। तो कहा जाता है कि यह आधुनिक ग्वाटेमाला बेल्जी, आधुनिक ग्वाटेमाला बेल्जी, दक्षिणी पूर्वी मैक्सिको और होंडुरास तथा अल सेवडी सेल्वेडोर के पश्चिमी इलाकों तक इसका फैलाव था, ठीक है। गांव और शहर आपस में जुड़े हुए थे। इसके अंदर में क्या था, जो गांव हुआ करता था, ठीक है, और जो शहर थे वो आपस में जुड़े हुए थे, ठीक है, एक दूसरे से जुड़े हुए रहते थे। जुड़ने के लिए क्या करते थे, शहरों का, सड़कों का निर्माण करवाया जाता था। बड़ा केंद्रीय शहर राज्य के आधुनिक में था, मतलब अधिक था, ठीक है। जैसे जो शहर हुआ करते थे ना, उनको केंद्रित बनाया जाता था, जिससे आ, सारा कुछ वहां पे सोर्स हो। सपोज फॉर एग्जाम्पल, आज मैं दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली में रहता हूँ, दिल्ली के दिल्ली क्या है, भारत की कैपिटल है, ठीक है। यहाँ पर अगर आपको कुछ भी करना हो ऑल ओवर इंडिया से तो आपको दिल्ली ही आना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट दिल्ली में, ठीक है, एम्स जो है दिल्ली में, ठीक है, अच्छे कॉलेज दिल्ली में। तो इस तरह से चीज़ें, मतलब क्या सेंटर बना दिया गया इस तरह से। तो आधुनिक केंद्र के तौर पर शहरों को ट्रीट किया जाता था यहाँ पर Maya sabhyata के अंदर में।
बड़ा केंद्रीय शहर राज्य के अधिक था, ठीक है, अधीन था। जो राज्य हुआ करते थे उसके अधीन में बड़े बड़े केंद्रीय शहर आते थे, ठीक है। इस तरह से राजवंश, यहाँ पे तीन चार तरह के राजवंश आए, ठीक है। चार तरह के राजवंश कौन कौन से आए, तो यहाँ पे अगर मैं राजवंश के बारे में बात करूँ कि कौन कौन से राजवंश आए, तो पहला राजवंश आता है यहाँ पर टिकेल, टिकेल करके यहाँ पे पहला राजवंश टिकल, ठीक है, टिकल टिकेल कहा जाता था। दूसरा राजवंश की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आता था कलमुकल, कल कलकमुल, ठीक है। तीसरा अगर मैं राजवंश की बात करूं तो कोपान करके तीसरा राजवंश आता था, ठीक है। चौथे राजवंश की मैं बात करूं तो पालेके करके यहाँ पे चौथा राजवंश आता था, पालेके, ठीक है। तो यहाँ पे चार वंश राजवंश का मेन यहाँ पे शासन चलता था माया सभ्यता के अंदर में, जिसमें टिकल, कल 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 कमूल, कल कमूल करके दूसरा, और तीसरा कोपान, तीसरा पोहल पालोके करके यहाँ पे तीन चार राजवंश आते थे, ठीक है। सभी बस्तियां उत्सव केंद्रों में विभाजित होती थी। सभी बस्तियों के अंदर में एक उत्सव केंद्र होता था। उत्सव केंद्र मतलब क्या, सेलिब्रेशन करने की जगह, ठीक है, उत्सव केंद्र, ठीक है। उत्सव केंद्र होते थे सभी बस्तियों के अंदर में, और उत्सव केंद्र के चारों तरफ विशाल चौक बनाए जाते थे, विशाल चौक बनाए जाते थे जिस तरह से वहां पे सेलिब्रेशन हो सके। और उन सभी जो आसपास में, जो सभी चौकों के आसपास में क्या होते थे, जो कर्मचारी, शाही कर्मचारी हुआ करते थे, शाही अधिकारी हुआ करते थे, पुरोहित हुआ करते थे, उनके घर का निर्माण करवाया जाता था, ठीक है। उसके आसपास में फिर उसके बाद में अंत के अंदर में, जैसे ये अब शाही घर हो गए, निर्माण हो गया, उसके अंत में फिर आम जनता का घर बनाया जाता था, ठीक है। इसका एग्जांपल अगर मैं समझाऊं तो दिल्ली से ही समझते हैं इसका एग्जांपल। अगर दिल्ली के आप पोस्ट इलाके में जाते हो, जो सेंट्रल सेक्रेटरी है, पूरा केंद्रीय सचिवालय वाले साइड में जाते हो, तो वहाँ पे सारे जितने भी जो के मतलब सरकार के सदस्य हैं, चाहे सांसद हो, बड़े बड़े मंत्री हो, उनके आपको घर दिखेंगे, ठीक है। सारे घर वहाँ पे वीआईपी घर मिल जाएंगे आपको। उसके बाद में जो झुग्गी झोपड़ी है सारे आम जनता का पड़ता था लास्ट में, और वहीं से यहाँ पर इंडिया गेट हो, ठीक है, राष्ट्रपति भवन हो, सुप्रीम कोर्ट हो, सारा आसपास में वहाँ पे दिखेगा आपको दिल्ली के अंदर में, ठीक है। तो सेम सेम डिजाइन पे, सेम फॉर्मेट में माया सभ्यता के अंदर में भी होता था, ठीक है। उत्सव जो शहर हुआ करते थे, ग्रामीण शहर हुआ करते थे, उसके अंदर में राज्यों के अधीन पहले पड़ते थे वो, ठीक है। उसके अंदर में उत्सव केंद्र बनाए जाते थे। उत्सव केंद्र जहां पर सेलिब्रेशन किया जाता हो, उत्सव केंद्र के आसपास में क्या होता, चौकों का, विशाल चौक का निर्माण करवाया जाता था, ठीक है। उन चौकों के आसपास में शाही जो अधिकारी हुआ करते थे, पुरोहित हुआ करते थे, उनके घरों का निर्माण करवाया जाता था। और सबसे लास्ट में जो आम जनता होती थी उनका रहने का व्यवस्था किया जाता था, ठीक है। तो समझ में आता है, इस तरह से सारी चीजें चलती हैं यहाँ पर। उसके बाद में कहा जाता है कि ऊपरी जो माया सभ्यता था वहां पे कुओं के प्रमाण मिलते हैं। ऊपरी माया सभ्यता, ऊपरी माया सभ्यता मतलब जो ऊपर के जो माया सभ्यता थी उसके अंदर में कुओं को प्रमाण मिलता है कि कुआं वहां पे था। कुआं को वहां पे सेना हाइट्स कहा जाता था। यहाँ पे कुआं को क्या कहा जाता था, सेना, सेनाटस, सेनाटस के नाम से कुओं को जाना जाता था माया सभ्यता के अंदर में। चूना और गारा का उपयोग किया जाता था मेहराब बनाने के लिए, छज्जा बनाने के लिए, मेहराब बनाने के लिए चूना और गारा का उपयोग किया जाता था, ठीक है। भवनों का आकार काफी भव्य थे, ठीक है। यहाँ पे माया सभ्यता के अंदर में जो भी इमारतें बनाई जाती थी, भवनें बनाई जाती थी, उसमें मेहराब का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता था, कलाकृतियाँ का उपयोग किया गया है, भवनों का आकार बहुत ज़्यादा भव्य और विशाल बनाए जाते थे, ठीक है। नक्काशी का प्रयोग, नक्काशी उस पर चित्रकला, नक्काशी का उपयोग किया जाता था। विशाल भवन और पिरामिड, बालकोट, विशाल द्वार, स्नानागार जैसी चीजें बनाई जाती थी। सड़कों का निर्माण सबसे प्रमुख था। सड़क का निर्माण प्रमुख क्यों था? क्योंकि वो एक दूसरे से जोड़ता था। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि गांव से शहरों को जोड़ा जाता था, ठीक है, यहाँ पे मैंने बताया था। तो सड़कों का निर्माण बहुत ज्यादा प्रमुख था। समुद्री मार्गों का भी ये उपयोग क्या करते थे, जो माया सभ्यता के जो लोग थे वो समुद्री मार्गों का भी उपयोग करते थे, ठीक है। आ, इनके जो पद होता था, जैसे मुखिया होता था ना, मुखिया पुरुष को ही बनाया जाता था, हमेशा पुरुष मुखिया ही बनता था इनके सभ्यता के अंदर में, जो भी इलाका का कबीला जो रहता था इनके में पुरुष मुखिया ही बनता था। और पुरुष मुखिया का जो आधार होता था चयन का, वो वंशानुगत था। वंशानुगत मतलब क्या कि मेरे बाद मेरा बेटा बनेगा और उसके बाद उसका बेटा बनेगा, तो ये वंशानुगत आधार पर यहाँ पे मुखिया का चयन किया जाता था, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरह से चलता है। और इनकी जो प्रमुख फसल थी मक्के का वो उगाया जाता था, यहाँ पे मक्के की खेती वो करते थे, प्रमुख फसल के आधार पर मक्के को ये मानते थे, ठीक है, समझ में आता है। तो ये पूरा हमने माया सभ्यता पढ़ा, यहाँ पे राजनीतिक व्यवस्था इनकी पढ़ी, इनकी सामाजिक व्यवस्था पढ़ी, इनकी बस्तियों का किस तरह से बनता था, सारा हमने यहाँ पे पढ़ा। यहाँ पे मैं बात करूँ कि माया सभ्यता का पतन कैसे हुआ, अंत कैसे हुआ, इसके बारे में मैं बात करें तो नॉर्मली किसी भी सभ्यता का अंत के बारे में हम जब बात करते हैं तो हंड्रेड एंड वन परसेंट कह सकता हूँ मैं कि एक ही आंसर मिलता है। क्या आंसर होता है? पहले तो कोई महामारी का फैलना, ठीक है, महामारी का फैलना पहला आंसर होता है। जैसे इसको अगर आप पढ़ोगे, इस बुक को पढ़ोगे आप, तो यहाँ पे बताया जाता है कि चिकन बुनिया, ठीक है, बुखार, काला ज्वर जो ब्लैक फीवर होता है, उन सब तरह का चीज़ों का फैलने के कारण से लोगों में बहुत ज़्यादा महामारी फैली, उसके कारण से यहाँ पे पतन होता है। दूसरा जो कारण यहाँ पे देखा जाता है वो विदेशी आक्रमण होता है, ठीक है, कि मान लो कोई किसी ने विदेशी आक्रमण कर दिया, हमला कर दिया, उसके कारण से अंत हो गया सभ्यता का। तीसरा यहाँ पे कारण क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट कारण, और ये मैं सबसे ज्यादा मानता हूँ इस कारण को, क्या होता है, विस्थापन। विस्थापन मतलब क्या होता है कि एक जगह से दूसरी जगह आ गए। मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ, ठीक है, मैं दिल्ली में रह रहा हूँ, ठीक है, मेरी पूरी फैमिली दिल्ली में रह रही है, ठीक है। अब आगे मैं शादी करता हूँ, बच्चे होंगे, वो भी दिल्ली में ही रहेंगे, तो हम क्या हुए, बिहार से विस्थापित हो गए दिल्ली में, ठीक है। अब ये क्या है, विस्थापित हुए तो वहां पे तो हो गया ना, खाली हो गया ना। अब एक सब उसी तरह से मान लो आधे से ज्यादा लोग, मतलब बिहार के तीस परसेंट से ज्यादा आबादी तो बाहर रहती है, ठीक है, उसी तरह से बाकी लोग भी अगर बाहर आ जाए तो इस तरह से पूरा वो खत्म ही हो गया। तो यहाँ पे विस्थापन भी एक कारण माना गया माया सभ्यता के अंत का, ये मैं मानता हूँ, इसको हर बार मैं इसको सबसे ज्यादा सपोर्ट करता हूँ, बाकी चीजों को कम पर इसको ज्यादा, ठीक है। तीसरा तो ये हो गया विस्थापन। चौथा जो कारण यहाँ पे मैं मान के चलता हूँ वो होता है प्राकृतिक आपदा। आपदा, प्राकृतिक आपदा आ गया, आपदा मतलब भूकंप आ गया अचानक से, ठीक है, बाढ़ आ गया अचानक से, ठीक है, बादल फट गए, इस तरह के कुछ भी प्राकृतिक आपदा हुआ उसके कारण से हो जाता है। चौथा यहाँ पे आ जाता है कि सूखा, ठीक है, सूखा पड़ गया तो उसके कारण भी प्राकृतिक आपदा में आ जाता है। यहाँ पे पांचवा आ जाता है नीतियां। नीतियां मतलब क्या, जो भी राजा रहे, कबीले रहे, सरदार रहे, उनकी नीतियां खराब हो, ठीक है, उसके कारण से ये चीज़ें होती है। जैसे अभी देखो फॉर एग्जांपल पाकिस्तान और श्रीलंका का हम ले लेते हैं एग्जांपल। अभी श्रीलंका पूरा आग के लपेट में है, वहाँ पे प्रधानमंत्री के घर तक को जला दिया गया, ठीक है। तो वो चीज़ें क्या है, श्रीलंका को अंत की ओर ही तो ले जा रहा है ना। अगर आप रामायण महाभारत में पढ़ते हो, रामायण में पढ़ते हो, सॉरी महाभारत में नहीं, रामायण में पढ़ते हो, तो श्रीलंका को सोने की नगरी कहा जाता है, ठीक है, लंका की नगरी सोने की नगरी कहा जाता है, पर आज के समय में वो पूरा जल रहा है, ठीक है। वहाँ पे कहा जाता था कि लोग खुश रहते थे, ठीक है। रावण सिर्फ कैरेक्टराइज बुरा दिखाया गया है, बट वो अपनी नगरी में लोगों के लिए उसने बहुत कुछ किया है, ठीक है, अपने वहाँ पे लोगों को उसने खुश रखा है, भले ही वो राक्षस था पर उन्होंने लोगों को खुश रखा। तो पर आज के समय में क्या है, जो उनकी सरकार की नीतियां हैं, वहाँ पे करप्शन बहुत ज़्यादा है, एक परिवार का वहाँ पे वो पड़ रहा है, ठीक है। तो उसके कारण से क्या है कि श्रीलंका खत्म होता जा रहा है, पाकिस्तान में उनकी नीतियाँ खराब, उसके कारण से वो खरा हालत में पहुँच रहा है। धीरे धीरे हम भी उसी कगार पे, इंडिया भी हम उसी कगार की ओर बढ़ रहे हैं, ठीक है, बट कुछ अच्छा भी होने की उम्मीद होती है, तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पे नीतियाँ भी एक कारण होता है किसी के पतन होने का। पांचवा कारण यहाँ पे जो मैं मान, छठा कारण मैं मान के चलता हूँ, वहाँ पे क्या होता है कि वंशानुगत आधार पे जब हम किसी चीज़ों को कर देते हैं, एक फैमिली के अधीन में कर देते हैं, तो भी चीज़ें खत्म होती है। फॉर एग्जाम्पल कांग्रेस पार्टी हम ले लेते हैं। कांग्रेस पार्टी के अंदर में क्या है भाई कि G F Gandhi family, G F मतलब गर्लफ्रेंड नहीं, जी एफ मतलब गांधी फैमिली, गांधी फैमिली के अधीन में पूरी क्या है, कांग्रेस पार्टी है, ठीक है। कांग्रेस पार्टी गांधी फैमिली के अधीन में भैया, अभी कल उनका चिंतन शिविर था जिसमें कहा वन फैमिली वन टिकट, ठीक है, वन फैमिली वन टिकट तो मतलब गांधी फैमिली में तो तुम्हारे तीन लोग आ रहे हो, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी, ठीक है, तो तीन में से क्या है, दो को हटाओगे, किसको हटाओगे, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें वन फैमिली वन टिकट का बात करें पर वो खुद फॉलो नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्या है कि अगर वो वंशानुगत आधार पर चलेगा ना तो चीज़ें इंपैक्ट करती हैं। अगर वहीं पर होता कि भैया कि आपके पास काबिलियत है, आप आगे आओ, आपको बनाएंगे, ठीक है। जैसे आप कांग्रेस पार्टी का ही फॉर एग्जांपल हम लेके चले तो गांधी फैमिली में मुझे नहीं लगता किसी के पास काबिलियत है। चलो सोनिया गांधी का एक टेन्योर था कि वो उन्होंने उसको बहुत अच्छे से लीड किया, बट उन्हें अब इनफ हुआ, अब दूसरे को हाथ में दो, दूसरे को भी करने को दो, क्या पता उससे ज़्यादा आपसे ज़्यादा सक्षम हो वो, ठीक है। जैसे सचिन पायलट जैसे लोग हैं, ठीक है, उनके हाथ में दो, वो लीड करेंगे। शशि थरूर जैसा जो लोग हैं उनके हाथ में दो, वो लीड करेंगे, ठीक है। अभी जो सिंधिया थे मध्य प्रदेश से, वो उनके हाथ में देना चाहिए था, वो लीड करते, वो तो बीजेपी में आ गए अब, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे वंशानुगत आधार के कारण से भी हम मान के चलते हैं कि इनका अंत होता है, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे Maya sabhyata था। अब हम बात करते हैं inka sabhyata का। सबसे पहले इसको रफ करते हैं दोस्तों। अगर inka sabhyata की मैं बात करूँ कि inka sabhyata क्या है, तो inka sabhyata जो आधुनिक, इसका चलो दो सेकंड ना, पहले इसको हम रफी कर लेते हैं, जिसके बाद हम इसको सही से पढ़ते हैं।
दोस्तों अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। सिंपली आपको व्हाट्सअप ग्रुप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके उसको Join कर सकते हैं और वहाँ पे भी अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं और पूछ सकते हैं डायरेक्टली, ठीक है। कुछ भी डाउट हो व्हाट्सअप ग्रुप से आप थ्रू पूछ सकते हैं। और दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स हमारे चैनल को Join करना चाहते हैं तो छोटी सी फ़ी होती है उनतीस रुपये की, उसको देकर आप Join भी कर सकते हो, जिससे हेल्प होती है, हमें सपोर्ट मिलता है और मोटिवेशन होता है कि हाँ चलो करना है, अच्छा कुछ हो रहा है, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं अब inka sabhyata का। inka sabhyata की अगर मैं बात करूं तो inka sabhyata का जो पूरा टाइम पीरियड की बात करें तो तेरहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी का पूरा सभ्यता है ये, ठीक है। तेरहवीं से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी के बीच में पूरा टाइम पीरियड चलता है। inka sabhyata का जो फैलाव है इक्वाडोर, पेरू, बेबीलोनिया, ठीक है, चिली, अर्जेंटीना और मध्य एडियाना के उच्च इलाकों में इनका फैलाव हुआ था, ठीक है, समझ में आता है। inka sabhyata का जो मतलब मेन जो जगह है, राज्य है, राज्य को यहाँ पे कहा जाता था तवान तीन सुयु, ठीक है। मैं एक बार लिख देता हूँ, आप कंफ्यूज ना हो, तवान तवान तीन सुयु, ठीक है। इनका जो प्रमुख राज्य है तवान सुयु था, इनको रा, इसको राजधानी के तौर पे भी ट्रीट किया जाता था, कैपिटल के तौर पे इनको माना जाता था, ठीक है। inka sabhyata के अंदर में साम्राज्य या फिर ये inka sabhyata कह लो या इक्का साम्राज्य कह लो, दोनों तौर पे माना जाता था, ठीक है। एक तरह से पूरा साम्राज्य था, ठीक है। छोटे छोटे कबीलों में बटे हुए थे। टोटल अड़तीस कबीले इसके अंदर में आते थे, inka sabhyata के अंदर में टोटल अड़तीस कबीले आते थे। तेरहवीं शताब्दी यहाँ पे तवान तीन सुयु राजधानी बना, आगे चल के राजधानी बनती है, ठीक है। दो दो हज़ार से ज़्यादा किलोमीटर तक की लंबी सड़कों का निर्माण हुआ, ठीक है। बीस हज़ार सॉरी बीस हज़ार से ज़्यादा बीस हज़ार से ज़्यादा लंबी सड़कों का निर्माण हुआ, ठीक है। और सड़क क्या होता था, गांव से शहर को जोड़ती थी। सेनाओं और पदाधिकारियों के आने जाने में आसानी हुई सड़कों से। अब जो सेना हुआ करती थी वो क्या करती थी, सड़कों का उपयोग करती थी एक जगह से जा एक जगह से जान एक जगह से दूसरी जगह जाने आने के लिए, ठीक है। सड़कों का निर्माण हुआ, बीस हजार से ज़्यादा किलोमीटर की सड़कें इन्होंने बनाई, ठीक है। सड़कों से जनजातियों पर नियंत्रण रखने में आसानी हुई, नियंत्रण रखने में, ठीक है। नियंत्रण किस प्रकार से कि जो जनजातियां हुआ करती थी वो कई बार ना विद्रोह करना शुरू कर देती थी, ठीक है। प्रमुख जो इनके सेनाधिकारी होते थे उनके खिलाफ विद्रोह करने शुरू कर देती थी, तो जब तक वहां पे पहुंचते थे तो बहुत देर हो जाती थी। पर सड़क निर्माण से क्या हुआ, आसानी से उन पर नियंत्रण रखने में आसानी होती थी, ठीक है, जनजातीय समूहों पर। सड़क का उपयोग सूचना पहुंचाने के लिए भी किया जाने लगा, ठीक है। जो सूचना हुआ करता था किसी तरह का, उसको पहुंचाने के लिए भी इसका उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। जनसंचार का माध्यम बना सड़क, क्या हुआ, जनसंचार का माध्यम बना, ठीक है। अब किस तरह से जनसंचार का माध्यम बना, तो पहले के टाइम में क्या होता था, मान लो कोई न्यूज़ है, ठीक है, यहाँ से किंग ने न्यूज़ दिया कि जाकर आपको दूसरे किंग को न्यूज़ देना है, यहाँ पे सेकंड किंग को न्यूज़ देना है, ठीक है। तो किंग क्या होता था, अपने मंत्री को बोला कि भैया ये न्यूज़ है, कान में बता दिया उसके, आप जाओ आगे बोलो। मंत्री निकला और दूसरे यहाँ पे सिपाही को कान में बता दिया, वो सिपाही दौड़ कर आगर गया, यहाँ पे तीसरे सिपाही को बता दिया, चौथे सिपाही को बता दिया, पांचवें सिपाही को बता दिया, फिर ये वाला यहाँ पे इसके मंत्री को बोला, फिर इसका मंत्री आकर राजा को बता दिया। तो इस तरह से पूरा एक प्रोसेस चलता था, ठीक है। अब ये नहीं होता था कि मंत्री ही दौड़कर यहाँ तक आएगा, ऐसा नहीं, मंत्री आगे बोला, वो दौड़कर आगे गया, फिर उसने आगे बोला, फिर आगे गया, ठीक है, फिर आगे गया, इस तरह से चीजें चलती थी। ये पूरा संदेश देने का काम होता था, ठीक है। इसी तरह से आम लोग भी उसका उपयोग बहुत कम करते थे, जो शाही लोग हुआ करते थे वही इसका उपयोग करते थे, राजाओं द्वारा इसका उपयोग किया जाता था जल्दी जल्दी मैसेज पहुंचाने के लिए। अब एक सिपाही दौड़कर जो जा रहा है या फिर अपने घोड़े से जा रहा है तो उसके लिए रास्ता चाहिए ना, तो उसके लिए रास्ताओं का निर्माण करवाया गया जिससे मैसेज जल्दी पहुंच सके, संदेश जल्दी पहुंच सके। तो सड़कों का निर्माण बहुत ज़्यादा जनसंचार को आसान बनाने में काम किया, ठीक है। पहाड़ को काट कर सड़कों का निर्माण करवाया गया, जो पहाड़ होते थे ना, पहाड़ को काट काट कर यहाँ पे सड़कों का निर्माण करवाया जाने लगा। नदी को पार करने के लिए झूला या पुल का निर्माण करवाया जाने लगा, ठीक है, झूला, ठीक है, जो नदी को पार करने के लिए। उसके बाद में शाही अधिकारियों का सड़क किनारे प्रशासनिक केंद्र बनाए गए, ठीक है। जो शाही अधिकारी हुआ करते थे उनको रहने के लिए प्रशासनिक केंद्र पर सड़क के किनारे प्रशासनिक केंद्र बनाए गए। अब सड़क के किनारे प्रशासनिक केंद्र का क्या महत्व था कि यहाँ पे रहते थे शाही अधिकारी, अगर जो भी कौन पार कर रहा है कौन नहीं पार कर रहा है, एक तरह से टोल टैक्स जो हम भरते हैं ना, दिल्ली से आप हरियाणा जाते हो, हरियाणा से यूपी जाते हो तो वहाँ पे टोल टैक्स भरते हो, रोड पार करते ही, सेंटर का जो बॉर्डर है वो पार करते ही, स्टेट का बॉर्डर पार करते ही। तो इस तरह से शाही अधिकारियों की नियुक्ति की गई कि आने जाने पर नजर रख सके, अगर कुछ गलत होता है तो उसके ऊपर कार्रवाई कर सके। तो ये इस तरह से चीजें किया जाने लगा, ठीक है। शाही अधिकारी क्या करते थे, सड़क के किनारे में ही प्रशासनिक केंद्रों का निर्माण करवा के रहने लगे, ठीक है। इसके बाद मैं बात करूं यहाँ के अगर यहाँ धार्मिक जीवन के बारे में, आर्थिक जीवन के बारे में किस प्रकार का था, तो यहाँ पे भौगोलिक वातावरण काफी विविध थी, ठीक है। यहाँ पे विविध मतलब अलग अलग तरह की वातावरण था यहाँ पर, ठीक है। खेती योग्य भूमि नहीं थी, ठीक है, यहाँ पे खेती योग्य भूमि नहीं थी। साथ साथ में यहाँ पर समतल भूमि का अभाव था, समतल मतलब प्लेन भूमि नहीं थी, उबड़ खाबड़ भूमि बहुत ज्यादा थी जिसके कारण से खेती कर पाना संभव नहीं था। जलवायु काफी विषमता थी, मतलब अलग अलग तरह की जलवायु थी, कभी बहुत ज्यादा गर्मी तो बहुत ज्यादा गर्मी, ठंड तो बहुत ज्यादा ठंड, इस तरह का पड़ता था। चारगाहें मतलब जो जानवरों के लिए जो चारा हुआ था उसकी उपलब्धता बहुत कम थी, ठीक है। तटीय समुद्री तटीय भूमि सूखी हुई थी, जो नदी के किनारे वाली भूमि हुआ होती थी, तटीय भूमि होती थी, वो सूखी ही पड़ रहती थी, जिसके कारण से खेती कर पाना भी संभव नहीं था, ठीक है। जलवायु का उपयोग सब्जी एवं मांस को सुरक्षित रखने के लिए करते थे। जैसे मान लो बहुत ज्यादा ठंड पड़ रहा है तो वो क्या करते थे, मांस मच्छी को सुरक्षित रखने के लिए उसका उपयोग करते थे, अपने तौर पे सकारात्मक यूज किया करते थे। जैसे मैं बात करूं कश्मीर की, तो हमारे कश्मीर में भी क्या होता है, हमारे मतलब हमारे भारत के कश्मीर में, ठीक है, कि जैसे जो लोग रह रहे हैं एकदम कश्मीर में रह रहे हैं, बर्फ़ पड़ रहा है बहुत ज़्यादा, तो वहाँ पे फल सब्जी को ज़मीन में गाड़ दिया जाता है बर्फ़ के नीचे में, और वो काफ़ी समय तक सही रहती है, पड़ी रहती है। जैसे हम फ्रीज में रखते हैं ना, तो फ्रिज में भी क्या ठंडा रखने का काम करता है, ठंड में चीज़ें खराब नहीं होती हैं, ठीक है। तो उस तरह से कश्मीर में उसका उपयोग किया जाता था। जब वो फिर यूज़ में लाना होता था तो बाहर निकाल कर उसको पका कर खाते थे गर्म करके, ठीक है, तो मांस मच्छी जो भी चीज़ें हैं उसको इस तरह से वो ठीक करके काफ़ी समय तक रख सकते थे। काफ़ी समय मतलब ये नहीं दो चार साल, मतलब एक सीज़न चल जाता था उनका, ठीक है, इस तरह से चीज़ें चलती थी। समझ में आता है। इसके साथ साथ में अगर मैं उनके धर्म की बात करूँ, धर्म के अंदर में मानव बलि को मान्य किया जाता था, ठीक है, वो इंसानों की बलि चढ़ाते थे धर्म के अंदर में, ठीक है। इनको पुजारियों की नियुक्ति होती थी, जो स्थानीय लोग होते थे उनमें से ही किसी एक को पुजारी की नियुक्ति कर मतलब पुजारी बनाया जाता था। दशमलव एवं कैलेंडर की पद्धति का विकास हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हम inka sabhyata के अंदर में जानते हैं, ठीक है, समझ में आता है। लास्ट हमारा जाता है Aztec sabhyata के बारे में। Aztec sabhyata की अगर मैं बात करूँ तो Aztec sabhyata क्या है, इसके अंदर में देखें तो सबसे पहले हम इसको रफ करते हैं, जिसके बाद मैं समझा पाऊँ आपको कि Aztec sabhyata क्या है, ठीक है। दोस्तों अगर कहीं पे भी डाउट हो ना तो पूछ लीजिएगा, क्योंकि MA History आप कर रहे हो, थोड़ा सा भी डाउट रहना दिक्कत करता है, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों का डाउट है कि मैं syllabus जल्दी जल्दी खत्म नहीं कर रहा, मैं बहुत स्लो करवा रहा हूँ, तो उसका रीज़न ये है दोस्तों कि अगर मैं वीडियो डाल रहा हूँ तो उस पर उस तरह का रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, फिर रिस्पॉन्स नहीं मिलता, फिर डिमोटिवेशन होता है कि यार क्या मेहनत करना, इतना मेहनत करके आप बनाओ। क्योंकि रियली मैं कहूँ तो MA history not a joke यार। आप अगर MA History कंप्लीट कर लेते हो तो आपके नाम के आगे अपने आप ही मास्टर लग जाता है कि Vishwajeet Singh, master of history Vishwajeet Singh, ऐसे करके vishwajeet singh MA History, ऐसा करके नाम के आगे लग जाता है, नाम के पीछे लग जाता है एमए, मतलब आप उस सब्जेक्ट के मास्टर हो, आपसे कोई टक्कर नहीं ले सकता, ये कहा जाता है, ठीक है। तो अगर एक सब्जेक्ट के ऊपर पढ़ाना है तो उसके ऊपर बहुत सारा रिसर्च करना पड़ता है, पूरा पढ़ना पड़ता है, ठीक है। बहुत टाइम पहले पढ़ा है तो उसको सही है नहीं है, चीज़ें कुछ नया ऐड नहीं हुआ, ठीक है, क्या चीज़ें समझा सकते हैं, अगर ये समझाऊंगा तो समझ में आएगा नहीं आएगा, एग्जाम्पल्स क्या दे सकते हैं, सब कुछ सोचना पड़ता है, फिर जाकर वीडियो बनने में आता है। और वीडियो अगर वन गो में बनाने की कोशिश करते हैं ना तो इतना डिस्टर्बेंस होता है कई बार, ठीक है, कि तीन तीन चार चार दिन लग जाते हैं, चार चार पाँच पाँच घंटे लग जाते हैं, फिर भी वीडियो नहीं कंप्लीट हो पाती है, ठीक है। तो बहुत बड़ा वो है। कई बार दूर से ये लग रहा होता है लोगों को कि यार यूट्यूब पे तो है, वीडियो तो बनाना है, इट्स ईजी वर्क। अगर ऑफलाइन में पढ़ा रहा हूँ तो ऑफलाइन में क्या है कि पर डे एक चैप्टर खत्म होना ईजी है, ठीक है। नॉर्मल आपको सात दिन में चार पाँच चैप्टर आराम से कर सकते हो, ठीक है, ईजिली syllabus खत्म हो जाता है। पर ऑनलाइन में बहुत टफ हो जाता है क्योंकि वन गो में बनाना आपके पास उतना टाइम है या नहीं है, आपके और भी वर्क हैं, तो वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे डिस्टर्ब करती हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं Aztec sabhyata के बारे में। Aztec sabhyata की बात करूँ तो Maya sabhyata की तरह ही ये मध्य अमेरिका में इसका विस्तार हुआ, ठीक है। Aztec sabhyata का भी जो विस्तार था वो Maya sabhyata की तरह मध्य अमेरिका के अंदर में इसका विस्तार होता है। ये बारहवीं से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी के बीच में इसका फैलाव होता है, बारहवीं से लेकर पंद्रहवीं शताब्दी के बीच में इसका फैलाव देखने के लिए मिलता है। आज के टाइम में हम बात करें तो जो Aztec sabhyata था वो मैक्सिको के अंदर में, ठीक है, मैक्सिको के अंदर में इसका फैलाव हुआ है, ठीक है। ये साम्राज्य करीब बीस हजार वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ था, ठीक है, बीस हजार किलो वर्ग, वर्ग किलोमीटर में इसका फैलाव था, ठीक है। प्रत्येक प्रदेश के अंदर में प्रदेशाध्यक्ष गवर्नर की नियुक्ति होती थी, जो गवर्नर मतलब हर प्रदेश के अंदर में, जैसे एक राज्य के अंदर में सीएम होता है उसी तरह से प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति करते थे, ठीक है, प्रदेशाध्यक्ष की।
ठीक है, प्रदेशाध्यक्ष की नियुक्ति होती थी, ठीक है। उस क्षेत्र के कबीलों का शासन होता था, जो भी अब नियुक्ति की जाती थी वहां पे किसके शासन होता था, कबीलों का शासन होता था, ठीक है। Inka sabhyata के तरह ही इनका जो मतलब इसका पूरा सभ्यता जो था इसमें अड़तीस अड़तीस प्रांतों में विभाजित था। जैसे ये बीस हज़ार किलोमीटर में फैला था ना, तो बीस हज़ार किलोमीटर के अंदर में अड़तीस सभ्यता के अंदर में इस तरह से बटा हुआ था, अड़तीस टोटल पार्ट्स में बटे हुए थे, ठीक है। ग्यारह सौ ईस्वी में एज़टेक जो थे वो टॉलटेक्स टॉलटेक्स करके वो टॉलटेक्स को हटा दिया था, मतलब टॉलटेक्स करके सभ्यता थी वहाँ पे, जो लोग थे उनको हटाकर उनको पद से उनके पदस्थ कर दिया था, उनको हटाकर इन्होंने अपना राजनीतिक सत्ता हथिया लिया था, ठीक है। कहने का मतलब ये Aztec sabhyata जो थी उस समय ग्यारह सौ के अंदर में, वहाँ पे उससे पहले ग्यारह सौ से पहले क्या था, वहाँ पे टॉलटेक्स करके जो सभ्यता थी वो कायम थी, ठीक है। वहाँ पे टॉलटेक्स लोगों का शासन था, उसको उन्होंने पदस्थ किया, उनको पद से हटाया, ठीक है। पद से हटाने के बाद वहाँ पर उन्होंने अपनी राजनीतिक व्यवस्था को कायम किया, ठीक है। एज़टेक लोग क्या करते थे, निर्भीक एवं अति कुशल थे, जिसके कारण से उन्होंने ये कर पाए थे। बहुत ज़्यादा लड़ने में बहुत ज़्यादा सक्षम थे, निर्भीक थे, कुशल थे, कुशल योद्धा के, कुशल लड़ाकू के तौर पर वो जाने जाते थे, ठीक है। वो धीरे धीरे अपने पड़ोसी कबीलों के ऊपर में भी आक्रमण करना शुरू किया और अपने पड़ोसी कबीलों को भी उन्होंने हथियाना शुरू किया और अपने में मिलाना चलने लगे। उन पड़ोसी के कबीलों से क्या करते थे एज़टेक लोग, टैक्स वसूला करते थे, कर वसूला करते थे और कर से ही अपने शासन को रूल किया करते थे। उन कबीलों के ऊपर में इनका आधिपत्य था, ठीक है। वो जो एज़टेक लोग थे वो उनको रूल करते थे और बदले में उनसे टैक्स भी लेते थे, ठीक है। ये तो नॉर्मल उनकी राजनीतिक व्यवस्था हो जाता है। अगर उनके आर्थिक व्यवस्था की बात करो या उनके सामाजिक जीवन के बारे में बात करो तो बड़े बड़े इमारतों का निर्माण किया जो आज भी उसके प्रमाण मिलते हैं एज़टेक के, ठीक है। आ, कई तरह के जैसे स्नानागार हुआ, कुएं हुए, नहरें हुए, ठीक है, नदियों का जल निकास हुआ, ठीक है, पानी का निकासी हुआ, ये सारी चीज़ों पर उन्होंने वर्क किया, ठीक है। इसके ऊपर में देखने के लिए मिलता है। धार्मिक जीवन की बात करो तो मंदिरों का निर्माण, पिरामिड का निर्माण, ठीक है, जो कब्रगाह, ये सब चीज़ों का बनाया जाने लगा, ठीक है। और वहाँ पे मंदिरों में पुजारियों की नियुक्ति, ठीक है, पिरामिड के रख रखाव, वो सारी तरह की चीज़ें भी बनाई जा करने की जाने लगी, ठीक है। तो इस तरह से एज़टेक लोग को हम यहाँ पे देखते हैं दोस्तों। तो ये पूरा जो चैप्टर था आपका लैटिन अमेरिका का, ये खत्म हो जाता है। पूरा हमने लैटिन अमेरिका पढ़ा, ठीक है। इसमें टोटल हम तीन सभ्यताओं के बारे में बात करते हैं, माया, इंका और एज़टेक, ठीक है। तीनों से क्वेश्चंस बनकर आ सकते हैं, पूछे जाते हैं, कभी कई बार पूछ लिया जाता है Maya civilization बताओ, Aztec sabhyata बताओ, inka sabhyata बताओ, तो आपको ये आइडिया रहना चाहिए। तीनों को अगर आप पढ़ोगे ध्यान से तो आपको समझ में आ जाएगा। कहीं पर अगर कोई डाउट हो दोस्तों तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, सोशल मीडिया पे भी डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो, कॉन्टैक्ट करके बात कर सकते हो अगर कुछ डाउट हो तो। पर मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों, अगर आप मुझसे चाहते हो कि रेगुलर वीडियो इस पर आए तो दो काम कीजिए, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए पहला। और दूसरा, हमारे The e nub चैनल को आप Join कर सकते हैं, सब्सक्राइब के बगल में बटन दिया हुआ है उसको Join कीजिए, जिससे मैं मोटिवेशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े और हम अपनी सर्विस को ज़्यादा लोगों तक पहुँचा सके और अच्छे से मेहनत करके आपकी वीडियो को सर्विस अपनी मतलब आपको पढ़ा सके, ठीक है। तो friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. आगे हम आते हैं दूसरी वीडियो को लेकर, ठीक है, bye bye, take care, all the best.